बूे जाटानोग जालीग कोशची करेंच और तो बूएक क्यां आजा में हमने सिर्प डिसकस करना है दिस्टंस टाइम ग्राफ हमने कर दिसकस करना है अब यह हमारे पास है distance time graph ठीक है और हमने distance time graph में क्या देख रहे हैं कि यह जो straight line बन रही है यह हमें uniform speed के बारे में बता रहे हैं distance time graph of a body moving at a uniform body is always a straight line in other words this straight line graph between distance and time tells us that the body is moving with a uniform speed एक तो आपने यह चीज़ धियान रखनी है कि distance time graph हमें क्या बताता है क्या information दे रहा है यह questions पेपर में पुछा जाता है कि जो graph आपसे पुछा गया है कि यह graph आप बनाएए सबसे पहले आपसे यह पुछा जाएगा कि यह graph हमें क्या information देगा और उसका graph किस तरह से बनेगा तो जो distance time graph है वो हमें information देगा uniform speed के बारे में और uniform speed कैसे बनती है straight line बनती है distance time graph में तो हमने क्या लिया एक triangle ले लिए जैसे कि अब हमने points ले लिए यह हमारे पास है distance time graph ठीक है और distance time graph है यह जो line हमारी straight line है इसको हमने ले लिया इसको यह इसके जो points है वो क्या है OA point ठीक है और उसके बाद हमने यहां से dotted lines C point लगा है और यहां से dotted lines B point लगा है अब हमने distance speed का formula क्या होता है distance upon time speed का formula क्या होता है distance upon time अब हमने देखना है कि Speed का formula क्या होता है? Distance upon time. Distance हमारे पास यहाँ पर क्या है? अगर आप यहाँ पर distance देखो तो हमारे पास क्या है? यहाँ पर OC है, इसके parallel कौन सा है? A, B. इसके parallel distance कौन सा है? A, B. वैसे तो OC distance पर हमने line लगाई है, लेकिन इसके parallel कौन सी line है? A, B. और time क्या है हमारे पास OB क्योंकि हमने triangle लिए OAB तो यह triangle लिए है तो यह हमारे पास distance हो जएगा और यह हमारे पास time हो जएगा तो distance की जगा हम लिख लेंगे AB और time की जगा लिख लेंगे OB फिर मैंने वही बात आपको पताए कि यह हमें क्या information देता है distance time graph से हम क्या calculate कर सकते है speed of the body फिर उसके बाद जो AB divided by OB है यह क्या है हमारे पास slope है अब आप से question पूछा जा सकता है graph को लेके कि यह जो AB उसकी slope क्या होगी तो slope आपने मतानी है कि जो हमने find out कि है distance by time taken यह जो लिखे हैं AB divided by OB तो आपने मताना है कि यही इसकी slope होती है graph of the line OA तो slope distance graph क्या indicate करेगा हमें speed indicate करेगा क्योंकि हमने अभी किया है distance time जो graph है वो में क्या information देता है to calculate the speed तो इसकी slope भी हमें क्या indicate करेगी speed के बारे पिर हमने देखना है कि अगर speed non uniform हो last graph हमने देखा है कि उसमें क्या बताया गया है कि अगर speed uniform है तो वो क्या बनेगी straight line बनेगी अब आपसे यह पूचा जाएगा कि अगर distance time graph आप से पूचा जा रहा है और कहा जा रहा है कि uniform speed non uniform speed है तो वो हमें क्या information देगा एक तो हम कहेंगे कि जो non distance time graph है और non uniform है तो उसकी जो graph बनेगी वो curved line में बनेगी ऐसे कि graph बहुत ही important है तो ध्यान से करना है तो उसकी जो non uniform speed की होगी तो उसका graph बनेगा curved line में called a parabola. Distance time graph of a body अगर straight line है तो हमें क्या indicate करता है, क्या information देता है कि उसकी जो speed है वो क्या है, uniform है अगर distance time graph curved line में है तो वो हमें क्या indicate करेगा, क्या information देगा कि जो speed है वो non uniform है, वो change हो रही है, if a displacement time graph is done, पहले अभी जो दो graph हमने discuss की है, वो क्या discuss की है distance time graph के बारे में, अब हमें कहा जा रहा है कि अगर graph displacement time graph हो, then it will specifically represent velocity, अगर मैं distance time graph की जगा, अगर मैं displacement time graph बनाता हूँ, तो वो क्या show करेगा, uniform velocity, that will be straight line, यह होगी uniform velocity, तो आप से पूछा जाएगा कि displacement time graph, हमें क्या information देता है, वो information देता है, कि वो represent करेगा velocity, displacement time graph of a moving body is a straight line, अगर यह straight line बनता है, जैसे कि मैंने यह graph बनाया displacement time का, अगर यह straight line बनता है, तो यह क्या होगा, uniform velocity, ठीक है, if the speed time graph are also known as velocity time graph, अगर मैं speed time graph आपको पुछा जाता है, speed time graph का दूसरा नाम क्या हो सकता है, velocity time graph, अब हम discuss करेंगे, speed time graph के बारे में, जिसको हम बोलते हैं, velocity time graph भी, अगर speed constant है, कोई acceleration प्रोड्यूस नहीं हो रही, when the speed of the body remains constant, अगर speed constant है, then there is no acceleration, तब क्या graph बनेगा, अगर speed of the body change हो रही है, at a uniform rate, तो हम उसको बोलते हैं, uniform acceleration, तब कौन सा graph बनेगा, वो हम discuss करेंगे, when the speed of the body changes in a non-uniform, अगर speed uniformly change नहीं हो रही, non-uniform है, तो उसका graph क्या बनेगा, उसको हम बोलते हैं, non-uniform acceleration, अब सबसे पहले हम first condition discuss करते हैं, when the speed of the body remains constant, जब कोई acceleration नहीं होगी, by saying that, speed of the body is constant, means uniform, मला speed बिलकुल भी change नहीं हो रही, speed does not change with time, यही कह रहा है, कि speed constant है, मला same है, तो बिलकुल भी change नहीं हो रही time के हिसाब से, जब कोई speed change होती ही नहीं है time के हिसाब से, velocity change ही नहीं होती time के हिसाब से, it means there is no acceleration, so speed time graph for a body moving with a constant speed, is a straight line parallel to the time axis, मला तो उसका graph क्या बनेगा, इसकी जो graph बनेगा, वो इस थरह से बनेगा, constant speed, ठीक है, parallel to the time axis, time axis के parallel बनेगा, और यह जो इसकी line होगी, वो a-b line होगी, तो अगर speed constant है, कोई acceleration नहीं हो रही, तो उसका graph इस तरह से बनेगा, constant speed parallel to the time axis, in other words, इसको हम कैसे discuss कर सकते, if the speed time graph of body is a straight line, parallel to the time axis, then the speed of the body is constant, यही हमने discuss किया है, कि अगर speed time graph में, वो straight line बनना है, और parallel to the time axis बनना है, तो speed क्या होगी, constant होगी, ठीक है, तो कोई acceleration नहीं होगी, हम acceleration find out ही नहीं कर सकते, क्योंकि acceleration zero रहेगी, speed का formula क्या होता है, distance upon time taken, distance क्या होता है, speed multiply time taken, ठीक है, तो distance traveled क्या होगा, तो हमने यह बनाया graph, speed time graph बनाया था, और यहाँ पर constant speed बनाया थी, OA, ठीक है, तो यह distance होगा, multiply time कितना होगा यह, तो यह होगा OC, तो यह होज़ेगा, हमारे पस OA multiply OC, तो हमने यह graph बनाया, values लिखें, distance traveled OA multiply OC, जैसे कि यह आप यह graph देख रहे हैं, तो distance traveled क्या हो जाएगा, speed क्या है हमारे पास OA, ठीक है, time हमारे पास क्या है OC, तो यह हमारे पास values पुट करनाया है, distance equals to speed OA multiply time taken OC, ठीक है, तो यह क्या है, एक rectangle है, area of rectangle OABC, तो distance traveled क्या आगया, area of rectangle OABC, ठीक है, इट गिव्ज दर डिस्टेंस traveled by the body, यह जो area enclosed है, यह हमें क्या बता रहा है, गिव्ज दर डिस्टेंस traveled by the body, तो हमने distance calculate किया है, अब next हमारे पास condition थी, कि speed time graph बनाना है हमने, अगर speed change हो रही है, at a uniform rate, बहुत सेम speed, हर time के साब से change हो रही है, तो उसका जो, क्या हम बोलेंगे, uniform acceleration है, तीक है, अगर speed time graph में, speed change हो रही है, तो वो क्या बनेगी, एक straight line बनेगी, जिसको हम बोलेंगे, uniform acceleration, तो हमें यह क्या बताएगा, क्या indicate करेगा, क्या information दे रहा है, अगर speed change हो रही है, at a uniform rate, वो हमें बता रहा है, uniform acceleration के बारे में, acceleration होता क्या है, change in velocity divided by time taken, change in velocity अब क्या है, यहां पर, p क्योंकि speed को ही, विलोस्टी बोलेंगे, speed अगर, और और रहा है, तो इसके parallel क्या होगा, p क्यों, तो हम change in velocity क्या लेकेंगे, p क्यों, time taken क्या है, इससे हम क्या conclude निकालते हैं, क्या result निकालते हैं, कि speed time graph हमें क्या बताता है, कि acceleration is given by the slope of the graph, uniform acceleration के बारे में बता रहा है, कि जो slope है, speed time graph की, वो हमें बता रहा है, acceleration के बारे में, तो यह बहुत ही important line है, यह बहुत ज़्यादा पुछी जाती है, कॉशन में कि slope हमें क्या बता रहा है, slope हमें क्या information दे रहा है, वो हमें बता रहा है कि, it gives its acceleration, speed time graph of a body is a straight line sloping upwards, अगर कोई line, जैसे कि हमने यहाँ पर बता थी, speed time graph में जो slope है, वो upward की तरफ जा रही है, तो वो हमें uniform acceleration के बारे में बताता है, अगर कोई slope downward आ रही है, तो वो हमें क्या बताता है, retardation के बारे में, retardation हमें क्या बताता है, कि उसकी जो velocity है, वो uniformly decrease हो रही है, पहले velocity 20 meter per second थी, फिर हमने ब्रेक सप्लाई किये, तो वो क्या होगी, 10 meter per second, अगर slope upward की तरफ है, तो वो uniform acceleration के बारे में बता रहा है, अगर वो downward आ रही है, तो वो क्या बता रहा है, retardation के बारे में, वी assume that initial speed of the body is zero, ठीक है, जब हमने acceleration का graph बनाया था, speed time graph में, जब हमने straight line लगाई थी, ठीक है, तो जब हमने straight line लगाई थी, तो यहां से शुरू किये थी, जब हमने graph बनाया था, uniform speed time graph का, तो हमने uniform acceleration का graph बनाया था, तो straight line बनाया था, यह uniform acceleration है, और जब हमने uniform acceleration का graph बनाया था, तो initial speed कहां से शुरू रही है, origin से मलब यहां पर initial speed थी zero, अब हमने speed time graph बनाना है, when the initial speed of the body is not zero, यहुशुर्स आ और बारे सफ्वेशन का आपन forgiving में इससे और कि सबस्दाएं, और बाएंट पार कि रिखे इस मेंटा खार कौन सी दो parallel sides है, एक तो यह parallel side होगी और एक यह parallel side होगी, इन दोनों का sum करना है, multiply करना है, height के साथ, height हमारे पास क्या है, OA, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, sum of two parallel sides, OB plus AC, multiply करना है, OA के साथ, divide करना है, 2 के साथ, तो यह हमें बता देगा, speed time graph, when the initial speed of the body is not 0, but it gives the information regarding only acceleration, okay, speed time graph, when speed changes at a non-uniform rate, अब हमने speed time graph बनाना है, अगर speed uniformly change नहीं हारा, with respect to time, तो उसको हम क्या बोलते है, non-uniform acceleration, उसका graph क्या बनता है, curved line बनता है, या parabola बनता है, when the speed of the body changes in an irregular manner, अगर speed irregular manner से change हो रही है, तो उसका graph बनेगा curved line, ठीक है, तो यह हम curved line बनाएंगे, इसको हम बोलते है, non-uniform acceleration, तो यह हमारे पास थे graphical representation of motion, I hope you all like this video, thank you.